Hi friends, I am Deepti, welcome to IGNOU virus. COVID nineteen की वजह से पूरी कंट्री में लॉकडाउन चल रहा है, इसीलिए सारे सब बंद है, जिसके कारण आप अपने पेपर, पेन, पेंसिल ख़रीदने में प्रॉब्लम हो रही है। तो इस सिचुएशन में असाइनमेंट सबमिट के बारे में 25 April को हमारे honourable vice chancellor doctor Nageswar Rao ji ने ज्ञान दर्शन चैनल पर assignment submission के बारे में कुछ इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन दिया है, जैसे कि क्या आपको आपके असाइनमेंट फिर से देने पड़ेंगे, ऑनलाइन सबमिट किए गए असाइनमेंट एक्सेप्ट हुए हैं या फिर नहीं, ये आप कैसे जान पाएंगे, क्या assignment submission के लास्ट डेट एक्सटेंड हो एक्सटेंड किया जाएगा, या जो लॉकडाउन खोलने के बाद असाइनमेंट ऑफलाइन सबमिट होगा या फिर नहीं। ये सारे सवाल की क्वेश्चन के आंसर जानने के लिए हमारे साथ लास्ट तक जुड़े रहिए। ऐसे और भी अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास वाली बेल आइकन को दबा दीजिए। तो जो पहला क्वेश्चन था, क्या आपको आपका असाइनमेंट फिर से देने पड़ेंगे, तो जिन लोगों ने पहले ही ऑफलाइन अपने असाइनमेंट दे चुके हैं उनको अब असाइनमेंट देने की कोई ज़रूरत नहीं है। और आपके स्टडी सेंटर या फिर रीजनल सेंटर पर ये डिपेंड करता है कि लॉकडाउन के बाद जिन लोगों ने ऑनलाइन असाइनमेंट दिया है उनके असाइनमेंट की हार्ड कॉपी को फिर से सबमिट करे करना पड़ेगा या फिर नहीं करना पड़ेगा। नेक्स्ट है, ऑनलाइन सबमिट किया गया असाइनमेंट एक्सेप्ट हुआ है या फिर नहीं, ये कैसे जान पाएंगे। सो फ्रेंड्स, जो लोग गूगल पोर्टल जैसे पर जैसे कि कोलकाता रीजनल सेंटर में असाइनमेंट सबमिट करने के बाद आपको एक कंफर्मेशन मैसेज आ जाता है, और कोहिमा स्टडी सेंटर पर जिन लोगों ने असाइनमेंट सबमिट किए हैं उनका एक लिस्ट होम पेज पर शो कर रहा है। उसी तरह आपकी रीजनल सेंटर पर डिपेंड करता है कि वो कैसे आपको इन्फॉर्मेशन देंगे। सो फिर जो नेक्स्ट है, क्या assignment submit का लास्ट डेट एक्सटेंड होगा? तो इसका जवाब है, जैसे कि आप सब जानते हैं कि आपका assignment submission का लास्ट डेट अप्रैल 30 से मई 31 तक एक्सटेंड हो गई है। अगर लॉकडाउन ऐसे चलता रहा तो शायद डेट और भी ज़्यादा एक्सटेंड हो सकती है। तो अभी तो दुकानें भी थोड़ा बहुत खुल चुका है, तो आप बेफिक्र होकर अपना असाइनमेंट कंप्लीट कीजिए। तो जो लास्ट सवाल था कि लॉकडाउन खोलने के बाद assignment submit किया जाए, आ, मतलब ऑफलाइन assignment submit किया जाएगा या फिर नहीं, तो जो लोग असाइनमेंट लॉकडाउन तो अभी तक में, अभी मई तीन तक एक्सटेंड हुई है, शायद उससे भी ज़्यादा हो सकता है। तो ऑनलाइन assignment Submit करना इतना भी ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ये बहुत ही आसान है। मैंने पीडीएफ कैसे बनाते हैं आपकी हैंड रिटन असाइनमेंट को, उसका मतलब एक वीडियो बना दिया है, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। फिर उसको मतलब कैसे हम उसको बहुत ही आसान है ऑनलाइन सबमिशन। अगर फिर भी आप चाहते हैं कि ऑफलाइन सबमिट करने के लिए तो आप लॉकडाउन के बाद अपने रीजनल सेंटर में या फिर स्टडी सेंटर में सबमिट कर पाएंगे। अगर आप वैसे भी अगर आप चाहते हैं कि नहीं आ, मतलब अभी नहीं करेंगे तो फिर कुछ कोई बात नहीं, सितंबर के टाइम में भी अब जो दिसंबर में हमारा टर्म एंड एग्ज़ाम हो रहे होता है उस टाइम में भी आप सबमिट कर सकते हो। ये तो सारे हो गए हमारे असाइनमेंट के रिलेटेड। अगर आपकी इसके अलावा और कोई क्वेश्चंस है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं आपकी क्वेश्चन का सवाल देने की मतलब आंसर देने की कोशिश पूरी तरह से कोशिश करूँगी। आपने मतलब मेरी वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देख इतने पेशेंस के साथ देखे तो इसीलिए थैंक यू। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, अगर लगे कि नहीं ये वीडियो इन्फॉर्मेशन रिलेटेड है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना।